Hello and welcome to our YouTube channel firefighting and engineering. आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो होगा gi pipe के रेट के बारे में। हम इस वीडियो में बात करेंगे c class के gi pipe के रेट्स के बारे में कि क्या क्या उतार चढ़ाव हुए हैं gi pipe के रेट में। करंट प्राइस हम डिस्कस करेंगे। ये जो प्राइस हम आज डिस्कस करेंगे इस वीडियो में वो आज ही का प्राइस है, करंट डेट का ही अपलोड किया हुआ प्राइस है। तो बात करेंगे, साथ ही साथ हम क्या बात करेंगे कि c class के gi pipe का कहाँ यूज़ होता है, और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि किस डायमीटर के पाइप में हम कितने स्प्रिंकलर मिनिमम से लेके मैक्सिमम कितने स्प्रिंकलर हम इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये सारी बातें हम इसी वीडियो में देखेंगे। चलते हैं अब एक साइड से हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको हर एक चीज़ की जानकारी देते हैं। सबसे पहले अभी आपके सामने जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है वो हमारा एक इंटरफेस है, जिसमें एक तरफ देखिए डायमीटर दिया हुआ है लेफ़्ट के साइड और राइट हैंड साइड पे दिया हुआ है रेट। इसका मतलब यहाँ पे डायमीटर की जगह हम आपको डायमीटर दिखाएंगे कि किस डायमीटर का पाइप है, और राइट साइड पे जो हम रेट बताएंगे वो पर मीटर में रेट रहेगा। तो राइट साइड में जो हम रेट बताएंगे पाइप का वो पर मीटर में रेट रहेगा और लेफ्ट साइड में डायमीटर दिया रहेगा। अब इसी सिलसिले में हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा पाइप है वो है एक इंच का पाइप, यानी पच्चीस एम एम डायमीटर का पाइप है। उसका जो अभी आज जो रेट निकल के आया है वो है दो सौ सत्तर रुपये पर मीटर। ये एक इंच का पाइप भी इसको बोलते हैं क्योंकि एक इंच में पच्चीस एम एम ही होते हैं। तो ये सबसे बेसिक पाइप होता है। इस पाइप का यूज़ हम स्प्रिंकलर सिस्टम में ब्रांच के रूप में करते हैं। अगर छोटी मोटी साइट है तो वहाँ पे ड्रेन पाइप में भी एक इंच के पाइप को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम बात करते हैं नंबर ऑफ़ स्प्रिंकलर्स की कि कितने स्प्रिंकलर एक इंच के डायमीटर के पाइप में हम लगा सकते हैं, तो उनकी क्वांटिटी है एक से दो, यानी हम एक से दो स्प्रिंकलर तक ही एक इंच डायमीटर की पाइप में हम लगा सकते हैं। अभी स्क्रीन पे जो आपके सामने दिख रहा है ये देखिए, हमने साइड पे इंस्टॉल किया हुआ है। ये जितने भी ब्रांचेस दिखाई दे रही हैं आपको पैरेलल में ही, ये सारी की सारी एक इंच डायमीटर की पाइप्स लगी हुई हैं और इसमें दो स्प्रिंकलर मैक्सिमम इंस्टॉल किए गए हैं। ये बात हुई हमारी एक इंच डायमीटर के पाइप के बारे में। ये हमारी अभी जो फ़ोटो आपको दिखाई दे रही है ये अभी हमारी साइट चल रही है, उसी साइट में ये सारी चीज़ें हमने इंस्टॉल करके दिखाई हुई हैं। तो ये सारी ब्रांचेज़ हैं, ये सारे सब हेडर से निकली हुई ब्रांचेज़ हैं और ये ब्रांचेज़ में मैक्सिमम दो स्प्रिंकलर ही हमने इंस्टॉल किए हुए हैं। एक बिल्कुल किनारे एज पे आपको दिखाई देता होगा एल्बो के साथ और एक बीच में दिखाई देता होगा आपको सॉकेट के साथ। ये बात हुआ हमारा एक इंच डायमीटर के पाइप के बारे में। और हम अगर आगे बढ़ें तो जो अगली डायमीटर की पाइप हमारे फायर फाइटिंग सिस्टम में यूज़ होती है उसकी डायमीटर है थर्टी टू एम एम, यानी कि बत्तीस एम एम डायमीटर की पाइप।
तो बात करेंगे अगर रेट के बारे में तो बत्तीस एम एम डायमीटर के पाइप का रेट जो है अभी मार्केट में वो है थ्री फोर्टी फाइव यानी तीन सौ पैंतालीस रुपये पर मीटर। ये जो हम आपको रेट बता रहे हैं वही सारे रेट आज के दिन ही अपडेट हुए हैं, तो ये आपको जो भी रेट मिला ये अपडेटेड रेट है। अगर हम बात करते हैं नंबर ऑफ़ स्प्रिंकलर इंस्टॉलेशन की, तो मैक्सिमम तीन स्प्रिंकलर हम बत्तीस एम एम यानी थर्टी टू एम एम डायमीटर के पाइप में इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर बात करें इसका यूज़ यूज़ में हम या तो इसको हम ड्रेन पाइप की तरह यूज़ कर सकते हैं अगर छोटी मोटी साइट है, मतलब कि अगर बीस पच्चीस ही स्प्रिंकलर लगे हुए हैं एक फ्लोर पे तो वहाँ पे, या फिर हम इसको ब्रांच के ही पाइप में यूज़ कर सकते हैं। तो ब्रांच पाइप में पच्चीस एम एम डायमीटर का भी पाइप आ जाएगा और आपका thirty two M M diameter का भी पाइप आ जाएगा। अभी देखिए अभी साइड पे अभी आपको जो सामने दिखाई दे रहा है ये देखिए मेन हेडर है, इसमें दो इंच का हेडर है और एक तरफ देखिए लेफ्ट हैंड साइड पे एक इंच यानी पच्चीस एम एम डायमीटर का पाइप लगा हुआ है ब्रांच के टाइप में, और दूसरी तरफ यानी राइट हैंड साइड पे देखिए thirty two M M diameter का पाइप लगा हुआ है। ये वेल्ड करके लगाया गया पाइप है। तो सामने देखिए आपको ये दोनों चीज़ें एज ए ब्रांच मिल गई आपको, एक इंच की डायमीटर की भी पाइप आपको देखने को मिल गई और राइट हैंड साइड पे थर्टी टू एम एम डायमीटर की पाइप भी आपको देखने को मिल गई है। तो इसका जो मेन यूज़ होता है ये ब्रांच में यूज़ होता है स्प्रिंकलर सिस्टम में। अब आगे बढ़ते हैं, जो अगली डायमीटर की हमारी पाइप है उस पाइप का डायमीटर है चालीस एम एम, यानी कि चालीस एम एम डायमीटर के पाइप का अगर रेट की अगर हम बात करते हैं तो चालीस एम एम डायमीटर के पाइप का रेट अभी जो अपडेट हुआ है वो है चार सौ एक रुपये पर मीटर। ये रेट है चार सौ एक रुपये पर मीटर। बात करते हैं अगर यूज़ का तो चालीस एम एम डायमीटर भी क्योंकि इसकी डायमीटर कम ही है तो इसको भी हम as a branch pipe he use करते हैं स्प्रिंकलर सिस्टम में। और बात करते हैं ड्रेन पाइप की, तो इसको ड्रेन पाइप में भी हम यूज़ कर सकते हैं अगर छोटी साइट है तो। अब यहाँ से आगे स्टार्ट होता है कि नंबर ऑफ़ स्प्रिंकलर इंस्टॉलेशन इसमें हम कितना कर सकते हैं। तभी देखिए अभी स्प्रिंकलर धीरे धीरे जैसे जैसे डायमीटर बढ़ रहा है पाइप का, वैसे वैसे नंबर ऑफ़ स्प्रिंकलर्स भी बढ़ते जा रहे हैं। तो इस पर्टिकुलर डायमीटर की पाइप में हम चार से पाँच स्प्रिंकलर तक इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये बात हुई हमारी चालीस एम एम डायमीटर के पाइप के बारे में कि इसका क्या रेट था, कहाँ यूज़ होता है और आ, कितना इसमें हम स्प्रिंकलर इंस्टॉल कर सकते हैं। अब इसी सिलसिले में अगर हम आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे कि पचास एम एम डायमीटर यानी कि दो इंच डायमीटर के पाइप का जो रेट है यह है फाइव फोर्टी टू रुपीज़।
यानी कि पाँच सौ बयालीस रुपये पर मीटर ये है। बात करेंगे अगर स्प्रिंकलर इंस्टॉलेशन की तो इसमें छः से लेकर दस स्प्रिंकलर तक हम इंस्टॉल कर सकते हैं। और अगर बात करते हैं कि इसका यूज़ कैसे और कहाँ पे कर सकते हैं, तो ये क्योंकि देखिए थोड़ा सा मोटा पाइप हो गया है तो इसको हम सब हेडर के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बात करते हैं कि ड्रेन पाइप, तो ड्रेन पाइप में मोस्टली पचास एम एम यानी दो इंच के पाइप का ही इस्तेमाल होता है। ये ड्रेन पाइप के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करेंगे तो पचास एम एम डायमीटर का पाइप ये परफेक्ट माना जाता है किसी भी सिस्टम में, अगर ड्रेन पाइप के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं तो। और इसका यूज़ है सब हेडर के रूप में इसको यूज़ करते हैं। ये देखिए जो हमारा ड्रेन पाइप का जो सिस्टम लगा हुआ है अभी जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ये दो इंच के पाइप में लगा हुआ है। उसमें ड्रेन वॉल भी लगा हुआ है जिसमें देखिए रेड कलर का हैंडल लगा हुआ है। तो ये सारी पाइप्स हैं। आ, हमने ड्रेन लाइन पे एक वीडियो भी बना के रखा हुआ है, तो आप उस वीडियो को देखेंगे तो आपको ड्रेन लाइन का पूरा सिस्टम समझ में आएगा कि ड्रेन लाइन को कैसे कैसे किस पाइप में हम टैप करके बनाते हैं। अब अगर हम आगे बढ़ते हैं, जो हमारा अगला डायमीटर का पाइप है, तो अगला डायमीटर हमारा है सिक्सटी फाइव एम एम यानी कि पैंसठ एम एम डायमीटर का पाइप। तो इस पाइप के रेट के बारे में बात करते हैं तो इस पाइप का रेट है अभी सिक्स नाइन्टी सिक्स यानी छः सौ छियानवे रुपये पर मीटर। अब इसका भी डायमीटर देखिए अब बढ़ता जा रहा है, तो इसमें नंबर ऑफ़ स्प्रिंकलर के इंस्टॉलेशन के चांसेस ऐसे ही बढ़ते जाएंगे। तो अगर हम बात करते हैं sixty five M M diameter के पाइप में हम मैक्सिमम कितने स्प्रिंकलर इंस्टॉल कर सकते हैं, तो उसकी क्वांटिटी है देखिए दस से लेकर बीस स्प्रिंकलर हम मैक्सिमम इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसका यूज़ के बारे में अगर हम बात करें तो यूज़ इसका सब हेडर में ही करते हैं। मतलब जैसे जैसे पाइप हैवी होता जाएगा, इसकी डायमीटर बढ़ती जाएगी, तो वो धीरे धीरे हेडर की कैटेगरी में भी आ जाएगा। तो अगर सिर्फ sixty five M M diameter की पाइप के बारे में बात करते हैं तो इसको हम सब हेडर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। और आगे बढ़ेंगे, जो हमारा अगला डायमीटर है, अभी आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, ये देखिए पंप है, ये पंप रूम है। पंप रूम में भी हम इसका sixty five M M diameter का पाइप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर ये हमारा डिस्चार्ज का लाइन होता है। सक्शन की लाइन में अक्सर हम थोड़ा सा मोटा पाइप लेते हैं, यानी अस्सी एम एम या सौ एम एम या डेढ़ सौ एम एम का पाइप ही रखते हैं। लेकिन डिस्चार्ज में अगर छोटा जॉकी पंप है, जैसे यहाँ पे देखिए लगा हुआ है, आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, तो इसमें हम डिस्चार्ज लाइन में sixty five M M diameter का पाइप यूज़ कर सकते हैं। तो इसका दो यूज़ हो गया, एक तो पंप रूम में भी यूज़ हो गया इसका, और यहाँ पे सब हेडर के रूप में भी इसका इस्तेमाल हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, हमारा जो अगला पाइप है इसकी डायमीटर है अस्सी एम एम डायमीटर। तो अस्सी एम एम डायमीटर के बारे में बात करते हैं तो इसका रेट जो है अस्सी एम एम डायमीटर के पाइप का रेट है eight sixty eight rupees per metre.
यानी कि आठ सौ अड़सठ रुपये पर मीटर। अब अगर बात करते हैं कि इसमें नंबर ऑफ़ स्प्रिंकलर कितना हम इंस्टॉल कर सकते हैं, तो जैसे इसका डायमीटर बढ़ गया उसी तरीके से नंबर ऑफ़ स्प्रिंकलर इंस्टॉलेशन के चांसेस भी बढ़ गए। तो अस्सी एम एम डायमीटर की पाइप में हम इक्कीस से लेके चालीस स्प्रिंकलर तक इंस्टॉल कर सकते हैं। अब अगर बात करते हैं यूज़ की, तो इसका यूज़ हम सब हेडर में भी कर सकते हैं और इसका हम इस्तेमाल हेडर के रूप में भी कर सकते हैं। बात करेंगे अगर पंप रूम में, तो पंप रूम में इसका सक्शन, अगर छोटा पंप है तो हम सक्शन के रूप में भी इस्तेमाल करेंगे और अगर बड़ा पंप है तो इसका डिस्चार्ज के रूप में हम इसका इस्तेमाल करते हैं Firefighting system में। तो ये सारी बातें हुई हमारी अस्सी एम एम डायमीटर के पाइप के बारे में। अभी देखिए यहाँ पे जो हमारा वर्कर खड़ा है, यहाँ पे देखिए एक लाइन आई हुई है, ये भी अस्सी एम एम डायमीटर की पाइप है। ये सारे hydrant system, sprinkler system, drain line, ये सारे पाइप्स जो कि निकले हुए हैं। अब आगे हम बात करते हैं जो चार इंच का हमारा पाइप है, यानी कि सौ एम एम डायमीटर की पाइप। तो जैसे जैसे देखिए अब डायमीटर बढ़ता जा रहा है तो उसका रेट भी बढ़ता जा रहा है, नंबर ऑफ स्प्रिंकलर इंस्टॉलेशन भी बढ़ते जा रहे हैं। तो अगर हम चार इंच पाइप यानी कि सौ एम एम डायमीटर के पाइप के बारे में बात करते हैं तो इसका रेट है बारह सौ छिहत्तर यानी one two seven six rupees per metre. बात करते हैं अगर नंबर ऑफ स्प्रिंकलर इंस्टॉलेशन की, तो इकतालीस से लेकर सौ यानी forty one to hundred up to hundred sprinkler हम इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। बात करते हैं अगर यूज़ की, तो क्योंकि इसका डायमीटर देखिए चार इंच हो गया है तो इसको हम हेडर के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं और बहुत जगहों पे इसका सब हेडर में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर हमारा डेढ़ सौ एम एम का अगर हेडर का पाइप है तो वहाँ पे सब हेडर में यूज़ करेंगे, लेकिन मोस्टली हम देखते हैं कि चार इंच का पाइप जो होता है छोटी साइड पे, इसको मेन हेडर के रूप में हम इस्तेमाल करते हैं। चार इंच का पाइप हम पंप रूम में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब अगर आगे बढ़ते हैं, अगला पाइप जो हमारा है डेढ़ सौ एम एम डायमीटर का पाइप यानी छः इंच डायमीटर के पाइप के बारे में बात करते हैं तो इसका रेट है अट्ठाईस सौ साठ रुपये यानी two eight six zero rupees per metre. बात करेंगे अगर नंबर ऑफ स्प्रिंकलर इंस्टॉलेशन की, तो एक सौ एक से लेके तीन सौ स्प्रिंकलर यानी up to three hundred sprinklers we can install in one fifty M M diameter. इसका काम जो होता है ये मेन हेडर में यूज़ होता है, हाइड्रेंट सिस्टम में भी यूज़ होता है, फायर पंप रूम में भी इसका इस्तेमाल करते हैं। स्प्रिंकलर सिस्टम में ये मेन हेडर का काम करता है। मोस्टली कहीं भी साइट कंप्लीशन में अगर बड़ी साइट है तो एक सौ पचास एम एम डायमीटर का मोस्टली पाइप यूज़ किया जाता है। ये रिंग लाइन में भी यूज़ होता है।
तो ये सारी जो अभी पाइप सामने रखी हुई हैं, ये देखिए सारा का सारा जो पाइप है वो एक सौ पचास एम एम डायमीटर यानी कि छः इंच डायमीटर का पाइप है। ये सारा का सारा रिंग लाइन में जाएगा या हाइड्रेंट सिस्टम में जाएगा। ये सारी सारे पाइप्स वहाँ पे यूज़ हम करेंगे। अभी जहाँ पे हमारी साइट चल रही है वहीं पे इसको यूज़ करना है। अभी आज ही ये पाइप आया हुआ है और आपको हम करंट रेट ही दिखा रहे हैं प्राइस का। अभी देखिए यहाँ पे जो इस्तेमाल हुआ है, देखिए छः इंच का पाइप है, ये हाइड्रेंट का पाइप है, यानी फोर वे हाइड्रेंट में इसको इस्तेमाल हमने किया है। इसी तरीके से हम छः इंच का पाइप हम पंप रूम में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो आपको पाइप दिखाई दे रहा है ये डिस्चार्ज का मेन हेडर है। तो ये सारे पाइप जो थे जो हमने इस्तेमाल किए हुए हैं।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इसे लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही।